भाई नवरात्रे चल रहे हैं, बिना लहसुन प्याज की सब्जी बनानी है, वो भी छोले की। जी हाँ, टास्क है भाई मेरे लिए। और दूसरा, chole ki sabji तो बन जाएगी बिना लहसुन प्याज के, लेकिन ग्रेवी की थिकनेस कहाँ से लाओगे? ये मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा है, बोले सिंह भाई बता के बताओ कि किस तरह से बनाओगे, ग्रेवी की थिकनेस कैसे लाओगे, क्योंकि थिकनेस आती है ग्रेवी की प्याज से। तो चलिए टास्क भी पूरा करते हैं, बिना लहसुन प्याज की और चटपटी chole ki sabji बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं ले रहा हूँ एक आधा कप काबुली चना। जी हाँ, काबुली चना या छोले जिसे हम बोलते हैं, आधा कप ले रहा हूँ इसके अंदर। और इसे क्या करेंगे, इसे हम धोएंगे दो से तीन बार पानी में। अच्छी तरह से हमें धोना है, ये ध्यान रखिएगा कि इसके अंदर कोई भी केमिकल हो या कोई भी इसके अंदर पॉलिश हो, वो अच्छी तरह से साफ हो जाए। तो दो से तीन बार मैंने इसे पानी से धो लिया है। इसमें थोड़ा पानी डालेंगे एक गिलास के आसपास और इसे भिगोएंगे मिनिमम तीन घंटा। जी हाँ, मिनिमम तीन घंटा, मैक्सिमम छः घंटा। ओवरनाइट भिगाना चाहें वो आपके ऊपर है, डिपेंड करता है। मैंने तीन घंटा इसे भिगाया है और भिगाने के देखिए फूल गए आराम से अच्छी तरह से। और अगर इसे तोड़ूंगा ना तो दो टुकड़ों में टूट जाएंगे, देखिए आराम से टूट जाएंगे ना। तो बस ये टास्क था और ये बहुत ही लाजवाब रेसिपी बनाई है दोस्तों मैंने, आप याद करेंगे मज़ा आ जाएगा आपको। आप खुद खा के देखेंगे तो मुझे कमेंट जरूर करिएगा। एक कटोरी मैंने इसके अंदर दही लिया है, दही कोई सा भी ले सकते हैं, मतलब आधा कप के आसपास। और एक टेबल स्पून ले रहा हूँ इसमें कश्मीरी लाल मिर्च और एक टेबल स्पून ले रहा हूँ धनिया पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए ले रहा हूँ मैं। और इसके बाद ले रहा हूँ एक टीस्पून इसके अंदर नमक, बाकी स्वाद के अनुसार आप कर सकते हैं। वन फोर टी स्पून ले रहा हूँ इसके अंदर हल्दी पाउडर। मसाले भी बहुत कम ले रहा हूँ, लेकिन चटपटी बहुत ही लाजवाब बनेगी इसके अंदर। और इसको दही के अंदर ही मिक्स करना है मसाले को। दही में मिक्स करने से मसाले में क्या होता है, एक मसाले फूल जाते हैं, उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, मसाले जलते नहीं है। वरना मैं दही भी डाल सकता था अलग से, मसाले ऊपर से डाल सकता था, लेकिन मिक्स करके डालेंगे ना किसी भी सब्जी के अंदर तो बहुत ही लाजवाब टेस्ट आएगा। दही नहीं हो तो पानी में मिक्स करके डाल सकते हैं, लेकिन हमें इसके अंदर रेसिपी में दही चाहिए। तो बस ये हो चुका कंप्लीट। नेक्स्ट स्टेप के अंदर हम क्या करें, कुकर के अंदर हमारे डाल देंगे छोले और इसके बाद इसमें डालेंगे खड़े मसाले। एक तेज पत्ता डाल रहा हूँ, दो बड़ी इलायची डाल रहा हूँ इसके अंदर, काली वाली इलायची जिसे बोलते हैं वो डाल रहा हूँ इसके अंदर, एक इंच का अदरक सॉरी दालचीनी का टुकड़ा डाल रहा हूँ इसके अंदर, और यहाँ पर सात से आठ काली मिर्च डाल रहा हूँ इसके अंदर। ये तो खड़े मसाले हमने इसके अंदर डाल दिए। एक हरी मिर्ची ले रहा हूँ जिसके दो पार्ट किए हैं वो इसके अंदर मैं डाल रहा हूँ। और इसके बाद दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे जिसे रफली चॉप किया है, बारीक चॉप नहीं किया, आप चाहें तो बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। दो मीडियम साइज़ के टमाटर इसके अंदर डाल दिए। एक गिलास डाल रहे हैं पानी, और पानी डालने के बाद इसे कर देंगे मिक्स। और मिक्स करने के बाद इसकी विसल मतलब सीटी जो लगाएंगे ना वो हम लगाएंगे पाँच सीटी, ये ध्यान रखिएगा पाँच सीटी लगानी है। और ये टास्क मुझे कंप्लीट करना है। मैं आपको वापस बार बार बोल रहा हूँ कि कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि रेसिपी आपको कैसी लगी थी। तो बस इसमें पाँच सीटी लगानी है, ये ध्यान रखिएगा, तभी छोले हमारे अच्छी तरह से पूरे गल जाएंगे। तो पाँच सीटी लगाने के बाद देखिए पहले भाप देख लेते हैं कि चेक कर लेते हैं कि इसकी कोई भाप तो नहीं है इसके अंदर, तो भाप नहीं है सही। अब इसको निकाल के देखते हैं। ये देखिए ये हमारे टमाटर भी सॉफ्ट हो चुके हैं, छोले भी हमारे गल चुके हैं। चेक कर लेते हैं भैया छोले गले या नहीं गले। तो बस इसको थोड़े गर्म हैं तो बस ये देखिए दबा के देखते हैं, बिल्कुल परफेक्ट हमारे छोले गल चुके हैं, जिसे चना भी लोग बोलते हैं। तो बस ये हो चुका है। अब क्या करेंगे, कुछ नहीं, एक बार इसे अच्छी तरह से घुमा लेंगे दो चार बार, जिससे कि टमाटर थोड़े से और मैश हो जाएं, क्योंकि वो साबुत हैं। तो बस इसको अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद थोड़ा सा मैश हो जाए, बस इतना ही करना है। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप के ऊपर। यहाँ पर मैं ले रहा हूँ एक कढ़ाई। जी हाँ, एक कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच वेजिटेबल ऑयल डाला इसके अंदर। इसे करते हैं हम गर्म। जी हाँ, वेजिटेबल ऑयल जैसे ही हमारा गर्म होगा, एक टीस्पून मैं ले रहा हूँ इसके अंदर साबुत जीरा, वो मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ। और यहाँ पर डाल रहा हूँ थोड़ी सी हींग। जी हाँ, वन फोर टी स्पून के आसपास हींग डाल रहा हूँ। एक टेबल स्पून के आसपास मैं बारीक कटी हुई अदरक डाल रहा हूँ, क्योंकि लहसुन हम डाल नहीं रहे तो अदरक का फ्लेवर इसमें हम लेंगे। और दो हरी मिर्ची है, उसको ही मैंने बिल्कुल बारीक काट लिया था। और बस इसे पकाएंगे बिल्कुल हमें मीडियम फ्लेम के हमारे एक ऊपर एक मिनट के लिए पकाना है। जी हाँ, जिससे कि अदरक का फ्लेवर, लहसुन सॉरी मिर्ची का फ्लेवर और हमारा जीरे चटक जाए, इसका फ्लेवर सारा अरोमा जो है ना वो इसके अंदर आ जाए। तो ये देखिए अदरक, मिर्ची, जीरा सब चटक के फ्लेवर आ चुका है। यहाँ पर फ्लेम एक बार कम करेंगे और ये पेस्ट डालेंगे हमारे दही वाला मसाले वाला, क्योंकि फ्लेम इसलिए कम करेंगे क्योंकि वो छींटे उछालेगा। और थोड़ा सा बैटर या पेस्ट इसमें रह गया था, उसके अंदर पानी मिक्स करके वो भी हम डाल देंगे, क्योंकि भैया पेस्ट हमें वेस्ट नहीं करना है, ये ध्यान रखिएगा। अब इसे पकाएंगे हम मीडियम फ्लेम के ऊपर कम से कम तीन से चार मिनट। जी हाँ, जितना अच्छा हम इस मसाले को भूनेंगे ना, और रेगुलर चलाना है, वरना अगर रेगुलर नहीं चलाएंगे, दही है, दही नहीं फट गया तो फिर मज़ा ख़राब हो जाएगा, फिर आप बोलोगे सिंह भाई मज़ा आपने बताया नहीं पहले। तो इसे रेगुलर मैंने चलाया है कम से कम तीन मिनट के लिए। और ये देखिए मसाला हमारा पूरा पक चुका है, ऑयल छोड़ चुका है, मतलब ऑयल रिलीज, तो मसाला हमारा पूरा पक चुका है। अब भैया अब क्या करेंगे इसके अंदर, अब यहाँ पर ग्रेवी को जो हार्ड करना है ना, अगर छोले वैसे हम बनाएंगे ना तो बन जाएंगे, लेकिन ग्रेवी इतनी पतली रहेगी वो छोले का टेस्ट ख़राब कर देगी। यहाँ पर मैंने एक बॉयल आलू लिया है, बॉयल आलू एक लिया है मीडियम साइज़ का, उसे मैश करके इसके अंदर डाल रहा हूँ। जी हाँ, ये ध्यान रखिएगा, कच्चा आलू नहीं लिया है, बॉयल आलू लिया है, उसे मैं मैश करके डाल रहा हूँ। ये ग्रेवी का टेक्सचर पता बनाएगा इसके अंदर। तो ये मैंने मैश कर दिया। कोई भी ग्रेवी अगर आप बिना प्याज की और लहसुन की बना रहे हो ना, उसके अंदर एक बॉयल आलू मैश करके डाल दीजिए, आपकी ग्रेवी का टेक्सचर बड़ा शानदार आएगा। एक मिनट इसे भूनना था, एक मिनट मैंने इसे भून लिया, ऑयल रिलीज़ हो चुका है, आलू पका हुआ था तो ऑयल बहुत जल्दी रिलीज़ हो चुका है इसके अंदर। अब यहाँ पर हम डाल देंगे हमारे ये छोले और जो टमाटर वमाटर जो भी हमने बॉयल किए थे ये हम डाल देंगे। ये इसको कर देंगे एक बार मिक्स, फ्लेम कर देंगे यहाँ पर मीडियम, एक बार मीडियम कर देंगे हम फ्लेम को, इसको कर देंगे मिक्स और इसमें थोड़े से सामान और डाल देते हैं। जो मैंने आपको बताया ना, आलू है ना, कभी भी आपको हमेशा ग्रेवी के टेक्सचर को हार्ड बनाएगा, वरना ये बहुत पतली ग्रेवी बनती। एक टीस्पून मैं ले रहा हूँ भुनी हुई कसूरी मेथी और हाफ टी स्पून ले रहा हूँ गरम मसाला, और चटपटी बना रहा हूँ, बिल्कुल व्रत के हिसाब से बना रहा हूँ, लेकिन चटपटी सब्जी बना रहा हूँ, ये ध्यान रखिएगा आप। तो बस इसको एक बार मिक्स कर देंगे, इसे बिल्कुल गैस की फ्लेम कर देंगे यहाँ पर स्लो। जी हाँ, स्लो फ्लेम करने के बाद इसे कम से कम आठ मिनट तक पकाएंगे दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा, बिल्कुल स्लो फ्लेम में, लेकिन बीच बीच में चेक करते रहिएगा। आठ मिनट पकने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी और इसका टेक्सचर दिखाता हूँ। कलर आप देख रहे हैं ना, खुशबू इतनी लाजवाब आएगी घर के अंदर कि आप सोच भी नहीं सकते कि बिना लहसुन और प्याज की सब्जी बनी है। ये देखिए कंसिस्टेंसी देखिए, आप बिल्कुल ग्रेवी की यही कंसिस्टेंसी हमें रखनी है। पहले पतली थी ना, अगर आलू नहीं डालते ना तो बिल्कुल पतली पानी की तरह रहती और आपको मज़ा नहीं आता। तो बस ये कंसिस्टेंसी हमें रखनी है। जब ये सब्जी थोड़ी ठंडी होगी तो थोड़ी और गाढ़ी हो जाएगी। तो बस अब क्या करना है इसके अंदर, ये तो हमारी बिल्कुल हो चुकी है तैयार और इसमें डालेंगे हम हमारा परम मित्र हरा धनिया। जी हाँ, हरा धनिया डालने के बाद क्या करेंगे, इसे मिक्स करेंगे और सर्व करेंगे। अब इसे आपको खाना कैसे है भाई, रोटी के साथ खाना चाहे, राइस के साथ खाना चाहे, व्रत के लिए भी स्पेशल है और गेस्ट आए तो भी स्पेशल रेसिपी है बिना लहसुन प्याज के लिए। तो बस अब क्या करना है दोस्तों, इसे आप जैसे भी खाना चाहें ना वैसे आप खा सकते हैं। थोड़ा सा गार्निश के लिए हरा धनिया मेरा परम मित्र वो डालना जरूरी है, वरना रेसिपी खराब रहती है। अब क्या करना है, video को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। नई रेसिपी और नई video के साथ वापस हाजिर होता हूँ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।